Good afternoon to all of you. Welcome to all in this 10th class live session. सभी को नमस्ते, राधे राधे। आज की शीट सभी बच्चों के पास व्हाट्सएप हो चुकी है। आज की डेट है 5 मार्च 2021 और हम लोग Extra QuestionsCh-15 कर रहे हैं चैप्टर नंबर 15 का, जिसका नाम है प्रोबेबिलिटी। आइए आज की शीट के क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज की शीट का क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन में लिखा हुआ है, from a pack of 52 playing cards all cards whose numbers are multiple of 3 are removed. जो नंबर 3 से कटते हैं, सबसे पहले तो हम देखते हैं कि 52 कार्ड्स में नंबर कौन-कौन से होते हैं। नंबर्स are कौन-कौन से होते हैं। इक्के को तो एस बोलते हैं, वो तो ए हो गया। तो पहला 2 हुआ, 3 हुआ, 4 हुआ, 5 हुआ, 6 हुआ, 7 हुआ, 8 हुआ, 9 हुआ और 10 हुआ। उसके बाद तो जैक, क्वीन और किंग आ जाते हैं, लेकिन नंबर केवल 2 से 10 तक ही होते हैं। ठीक है, अब इसमें से हमें कितने नंबर्स को रिमूव करना है जो 3 के मल्टीपल हैं। तो सबसे पहले लिखेंगे मल्टीपल्स ऑफ 3। चलो भाई, 3 के मल्टीपल कौन-कौन है, आइए काउंट करें। एक तो 3 है, दूसरा 6 है और तीसरा नंबर 9 है। इन सबको मुझे क्या करना है, रिमूव करना है। लेकिन ये जो 3 है ना, ये कितने टाइम्स आएगा, 4 टाइम्स। 4 4 टाइम्स। क्यों आएगा 4 टाइम्स? भाई एक स्पेड का है, एक क्लब का है, एक डायमंड का है, एक हार्ट का है। ऐसे 6 भी कितने टाइम्स आएगा, 4 टाइम्स। सोच के देखो। ऐसे ही 9 भी कितने टाइम्स आएगा, 4 टाइम्स। बताइए भाई, पूरी गड्डी में तीन चार बार 3 होगा, 4 बार 6 होगा और 4 बार 9 होगा। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, so total number of cards, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ कार्ड्स ऐसे लिखो, whose numbers are multiple of three. तो चार बार थ्री, चार बार सिक्स और चार बार नाइन। तो टोटल कार्ड जो हमें पूरी गड्डी में से रिमूव करने हैं वो कितने हो गए? 52। ठीक है, तो चलिए अब अब बताइए रिमेनिंग कार्ड्स कितने बच गए? रिमेनिंग कार्ड्स जो तीन के मल्टीपल है उनको रिमूव करने के बाद 52 में से आप अगर 12 को क्या कर दें, माइनस कर दें, तो हमारे पास इस समय कार्ड्स की संख्या 40 बच गई, क्योंकि जितने भी कार्ड्स थ्री से कटने वाले थे वो सब के सब रिमूव हो गए। चलिए फर्स्ट पार्ट निकालते हैं और फर्स्ट पार्ट की प्रोबेबिलिटी पूछते हैं क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन में कह रहा है कि the probability of a face card, तो पूरी गड्डी में बताइए फेस कार्ड की संख्या कितनी होती है, कौन बताएगा? नंबर ऑफ फेस कार्ड्स, ठीक है। जैक कितनी बार होता है? चार बार। क्वीन कितनी बार होती है? चार बार। किंग कितनी बार होता है? चार बार। तो टोटल पत्तों की संख्या फेस कार्ड्स कितनी हो गई? बारह। अब बताइए सो प्रोबेबिलिटी और ब्रैकेट में लिखा हुआ है ए फेस कार्ड। तो आप जब फेस कार्ड का एक पत्ता चालीस पत्तों में से खींचोगे तो कौन सा हाथ में आएगा? इन बारह में से कोई आपके हाथ में आएगा। और टोटल कार्ड्स हमारे पास कितने हैं क्वेश्चन के अंदर? फोर्टी हैं। तो चलिए इसको फोर से काटते हैं, फोर थ्री जा फोर टेन जा, ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। चलिए सेकंड पार्ट पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। इवन नंबर्ड रेड कार्ड। अब ये इवन नंबर लेफ्ट कार्ड कौन से हुए रेड कार्ड, तो इसकी एक लिस्ट बनानी पड़ेगी पहले आपको, क्योंकि आपने सिक्स भी रिमूव कर दिया चार बार, ठीक है, तो इवन नंबर में सिक्स भी आता है जबकि सिक्स रिमूव हो चुका है। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पर लिखना पड़ेगा इवन नंबर्ड रेड कार्ड्स। कौन कौन से हुए? एक तो टू है, फोर है, सिक्स तो रिमूव हो चुका, एट है, और कौन सा है? टेन है, ठीक है। ये सब किसके हैं? ये सब हैं, अब बताइए कितने टाइम्स आएंगे? दो टाइम्स। दो टाइम्स क्यों आएंगे? क्योंकि हार्ट के भी हैं और डायमंड के भी हैं, ब्लैक के तो लेने नहीं, हमें तो number even number red cards के लेने हैं। तो बताइए तो कितने टाइम्स आएगा ये? Two times, two times each, सब के सब, सब के सब टू टाइम्स, सब के सब टू टाइम्स। तो बताइए इनकी number, even number of cards कितने हो गए? दो बार टू आएगा, दो बार ही फोर आएगा, दो बार ही एट आएगा और दो बार ही टेन आएगा। तो अब इन संख्या को काउंट कर लेते हैं, हमारे पास ये कितने नंबर बैठते हैं? दो और दो चार और दो छः और दो आठ। तो क्या लिखें? उसने आपसे क्वेश्चन में पूछा सेकंड पार्ट के अंदर प्रोबेबिलिटी, और ब्रैकेट में लिखेंगे इवन number red card. तो बताइए पूरी गड्डी में ये आठ बारह पत्ते हटाने के बाद अब आपके पास जो इवन नंबर बचते हैं वो टू फोर एट और टेन बचते हैं, लेकिन है ये सब चार चार बार। लेकिन उसने पूछा रेड कार्ड में बताओ कितनी कितनी बार है, सब दो दो बार है, तो एट आएगा ऊपर और टोटल कार्ड्स हमारे पास संख्या में है फोर्टी, तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो गया वन अपॉन फाइव। बताइए चैटिंग में कोई बात पूछनी है आपके समझ में आई कि नहीं आई? भाई इसने इवन नंबर नहीं पूछे, सारे इवन नंबर में केवल रेड कार्ड्स के इवन नंबर पूछे। और रेड कार्ड्स कौन कौन से होते हैं? रेड कार्ड्स दो होते हैं, एक तो हार्ट का रेड कार्ड होता है और दूसरा डायमंड का रेड कार्ड होता है। ठीक है, अब अब ये जो दुग्गी है ये हार्ट की भी है डायमंड की भी है, तो दो बार हुई। ऐसे चौगी, अट्ठी, दसी, ये सब दो दो बार हैं। तो आठ पत्ते ऐसे हैं जिनके ऊपर इवन नंबर है और जो रेड कार्ड है। तो हमारा आंसर हो गया एट अपॉन फोर्टी। खूब बढ़िया क्वेश्चन था, दिमाग से सोचने वाला। चलिए आगे चलते हैं। आज की शीट का क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने लिखा हुआ है, अच्छे से पढ़ते हैं। Three coins are toss together. अब थ्री कॉइन्स, कॉइन्स में नंबर कितने होते हैं? दो, और उछाला कितनी बार? तीन बार। तो टोटल इवेंट कितने बनने वाले हैं? आठ बनने वाले हैं। देखिए तीन कॉइन को आप एक साथ उछालो या एक कॉइन को तीन बार उछालो, बात एक ही है। अब मैंने ये टू की पावर थ्री क्या किया, फिर से समझो, हेड और टेल मिलाकर दो नंबर है और इनको उछाला कितनी बार? तीन बार। तो जितनी बार उछाला जाता है वो पावर में आता है, और जितने नंबर होते हैं हेड और टेल, जैसे दो वैरायटी है हेड और टेल, तो वो बेस में आता है। तो अब आपके पास आठ इवेंट बनेंगे। अब इसका तरीका देख लो। सपोज कीजिए आपने तीनों कॉइन को उछाला, पहले में हेड आया, दूसरे में टेल आया और तीसरे में भी टेल आ गया। ऐसा भी हो सकता था कि हेड सेकंड वाले में आ जाए, और ऐसा भी हो सकता था कि हेड थर्ड वाले में आ जाए, और ऐसा भी हो सकता था कि हेड ना आए। अब जरा फिर सोच के देखो, ऐसा भी तो हो सकता था कि पहले नंबर पर टेल आ जाए और दोनों पर हेड आए। टेल सेकंड नंबर पर भी आ सकता था, टेल थर्ड नंबर पर भी आ सकता था, और ऐसा भी हो सकता था कि हेड आए और टेल आए ही ना। काउंट करो one two three four five six seven eight. अगर आप इस तरह से सिमेट्री से लिखोगे ना, हेड पहले पर, दूसरे पर, तीसरे पर, फिर गायब, टेल पहले पर, दूसरे पर, तीसरे पर, फिर गायब, तो एक तो कोई छूटेगा नहीं, एक तो कोई रिपीट नहीं होगा, और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि जब ना कोई रिपीट होगा ना कोई छूटेगा, तो बताइए फिर फिर उसके अंदर आपकी कोई भी गलती नहीं होगी। अब चलिए प्रोबेबिलिटी पूछते हैं। तो टोटल इवेंट्स हमारे पास कितने हो गए? टोटल इवेंट्स हमारे पास हो गए एट। अब फर्स्ट पार्ट में देखते हैं उसने किसकी प्रोबेबिलिटी पूछी। प्रोबेबिलिटी ब्रैकेट में थ्री हेड्स, थ्री हेड्स चलो चलो देख साफ साफ दिखाई दे रहा है कि कौन से क्वेश्चन में थ्री हेड्स आएगा। आइए देख लेते हैं थ्री हेड्स किसमें आएगा। एक ही ब्रैकेट ऐसा है जिसमें थ्री हेड्स आएगा, तो आपका आंसर हो गया वन अपॉन एट। ठीक है, क्यों? थ्री हेड्स में केवल एक यही बन रहा है, ट्रिपल एच। सेकंड पार्ट में देखते हैं उसने क्या पूछा, वन हेड। तो सेकंड पार्ट का आंसर निकालते हैं, द प्रोबेबिलिटी ब्रैकेट में वन हेड। चलो भाई वन हेड किस किसमें है, एक दो तीन, बस तीन में ही है, तो आपका आंसर हो गया थ्री अपॉन एट। चलिए थर्ड पार्ट की बात करते हैं। थर्ड पार्ट में उसने क्या पूछा, थर्ड पार्ट में पूछा, अच्छा सेकंड पार्ट में तो टू हेड्स पूछा था, तो चलो पहले टू हेड्स का ही निकालते हैं। टू हेड्स गिनो कितने में, वन टू थ्री, तो इसका आंसर भी थ्री अपॉन एट। अब थर्ड पार्ट में पूछ रहा है वन हेड, तो वन हेड का आंसर भी कितना, थ्री अपॉन एट। देखो एक दो तीन, बस तीन, एक, एक तीन ही ऐसे हैं जिनमें एक हेड है। ठीक है, दो हेड वाला केवल तीन है। चलिए अब जरा फोर्थ पार्ट बहुत ध्यान से समझना। प्रोबेबिलिटी ब्रैकेट में at least, at least one head. ठीक है, कम से कम एक हेड होना चाहिए, कम से कम। अब इसने कहा कम से कम होना चाहिए, ज्यादा की तो इसने कोई ना कंडीशन लगाई ना कोई लिमिट लगाई, तो ज्यादा तो जितने मर्जी हो सकते हैं, लेकिन कम से कम तो एक होना ही चाहिए। ठीक है, आइए रेड पेन से मार्क करते हैं, कम से कम एक कौन सा होगा, कम से कम एक, तो कम से कम एक ये भी होगा, कम से कम एक ये भी होगा, कम से कम एक में ये भी होगा, ज्यादा की तो कोई लिमिट है नहीं, तो कम से कम एक तो होना चाहिए, इसमें तो एक भी नहीं है, तो कम से कम एक होना चाहिए, तो कम से कम एक, ज्यादा की कोई लिमिट नहीं, कम से कम एक, ज्यादा की कोई लिमिट नहीं। The answer is seven upon eight. देखिए ठीक है, समझ में आ गया। उसने कहा एटलीस्ट कम से कम एक हेड होना चाहिए, ज्यादा की ना इसने कहा दो हो, तीन हो, चार हो, दस हो, पचास हो, सौ हो, कोई लिमिट नहीं है, लेकिन कम से कम एक तो होना ही चाहिए। तो कम से कम एक और ज्यादा से ज्यादा सारे ले लो, तो आपका आंसर हो गया सेवन अपॉन एट। चलिए फिफ्थ पार्ट की बात करते हैं, ध्यान से समझिएगा फिफ्थ पार्ट में क्या लिखा हुआ है। एटलीस्ट टू हेड्स, चलिए प्रोबेबिलिटी ब्रैकेट में एटलीस्ट टू हेड्स, कम से कम दो हेड होने चाहिए। आइए ग्रीन पेन से निशान लगाते हैं, कम से कम दो हेड होने चाहिए, ज्यादा की कोई लिमिट नहीं है, दो से कम वाला कोई भी नहीं लेना है, तो कम से कम दो, छोड़ दो, छोड़ दो, ये भी छोड़ दो, कम से कम दो, एक दो तीन चार, आपका आंसर हो गया फोर अपॉन एट। ज्यादा की कोई लिमिट नहीं, लेकिन कम से कम दो तो होने ही चाहिए। आंसर हो गया वन अपॉन टू। चलिए सिक्स पार्ट की बात करते हैं। सिक्स पार्ट में उसने आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा, एट मोस्ट टू हेड्स, लिखिए प्रोबेबिलिटी ब्रैकेट में एट मोस्ट टू हेड्स। ज़्यादा से ज़्यादा कितने हेड होने चाहिए? ज़्यादा से ज़्यादा दो हेड होने चाहिए, कम की कोई लिमिट नहीं है। कम तो कितने भी हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा दो होने चाहिए। आइए काउंट करें। कम की कोई लिमिट नहीं है, ध्यान रखना, कम जितने मर्जी हो, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा दो होने चाहिए, दो से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। एक, दो, कम से कम दो, ज़्यादा की कोई लिमिट नहीं है, तो मिनिमम टू तो होने ही चाहिए। ओ सॉरी, मैक्सिमम टू तो होने ही चाहिए, कम की कोई लिमिट नहीं है, तो कम तो कुछ भी हो सकता है। बताओ ये वाला लेंगे कि नहीं लेंगे? अब ये वाला बताओ लेंगे कि नहीं लेंगे? यश अग्रवाल जी बताएँगे ये वाला लेंगे कि नहीं लेंगे। बताइए यश अग्रवाल जी जल्दी से चैटिंग में, ये वाला लेंगे या नहीं लेंगे? उसने कहा ज़्यादा से ज़्यादा दो हेड होने चाहिए, बिल्कुल ठीक जवाब, बिल्कुल लेंगे, हंड्रेड परसेंट लेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा दो हेड होने चाहिए, लेकिन कम की कोई लिमिट नहीं है, कम तो ज़ीरो भी हो सकते हैं, इसलिए ये भी लेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा दो हेड, ये भी लेंगे, ये भी लेंगे, ये भी लेंगे, लेकिन इसको नहीं लेंगे। बताइए क्यों? क्योंकि उसने कहा ज़्यादा से ज़्यादा दो हेड होने चाहिए, कम की कोई लिमिट नहीं है। तो मेरे हिसाब से तो आपका आंसर हो गया सेवन अपॉन एट। ठीक है, चलिए ये सिक्स पार्ट भी हो गया हमारा, सारे पार्ट्स कंप्लीट कर लिए हमने, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री ध्यान से पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। A and B are the two complementary events. A and B दोनों के दोनों कैसे इवेंट्स हैं? कॉम्प्लीमेंट्री। अब ये कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट्री तो अब तक आपने यही सुना था कि जिनका सम 90 होता है, आज भी यही होगा जिनका सम 90 होता है, लेकिन कॉम्प्लीमेंट्री एक दूसरे के उल्टे होते हैं। ठीक है, तो उसने क्वेश्चन में कहा जीतना तो दूसरा कहेगा हारना, एक कहेगा हारना दूसरा कहेगा जीतना, एक कहेगा गर्मी दूसरा कहेगा सर्दी। तो प्रोबेबिलिटी जब भी हम कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट्स की निकालेंगे तो आज के बाद याद रखिएगा एक नंबर का बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हमेशा कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट्स का सम हमेशा वन होता है। किसी चीज का होना और उसका ना होने को कॉम्प्लीमेंट्री बोलते हैं। तो ए और बी का कॉम्प्लीमेंट्री सम हमेशा याद रखिएगा कितना होता है, वन होता है। चलिए यहीं पर क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। A letter of English alphabet is selected at random. Find the probability that the chosen letter is a consonant. अब कई बच्चे तो कॉन्सोनेंट के बारे में नहीं जानते। सबसे पहले तो वॉवेल्स की बात करते हैं, वॉवेल्स। ठीक है, वॉवेल्स कौन कौन से होते हैं? ए, ई, आई, ओ, यू। क्या है इनकी संख्या? इनकी संख्या है फाइव। Then Number of consonant, then number of consonant. बताइए पूरे अल्फाबेट में 26 नंबर्स होते हैं, उसमें से पाँच वॉवेल्स को माइनस कर दीजिए, तो जो वॉवेल्स नहीं होते हैं उनको हम लोग कॉन्सोनेंट बोलते हैं। बताओ भाई बात समझ में आई कि नहीं? वॉवेल्स ए ई आई ओ और यू होते हैं, लेकिन जो वॉवेल्स नहीं होते हैं उनका स्पेशल नाम इंग्लिश में क्या होता है? कॉन्सोनेंट होता है। जब मैथमेटिक्स में बोर्ड में क्वेश्चन आया तो बच्चों को पहली बार पता चला कि ये कॉन्सोनेंट क्या होते हैं। तो क्वेश्चन में हम लिखेंगे प्रोबेबिलिटी और ब्रैकेट में लेटर is a consonant. क्या आंसर होगा हमारा? कितने कॉन्सोनेंट हैं? 21। जो वॉवेल्स नहीं है वो सब कॉन्सोनेंट हैं। और वैसे हमारे पास पूरी पूरे अल्फ़ाबेट्स में कितने लेटर होते हैं? 26। अब ये नंबर थ्री से तो नहीं कटता, किसी से भी नहीं कटता, तो बस ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, चलिए आज की शीट के क्वेश्चन नंबर फाइव पर ध्यान से चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव चेक करिए, two coins are toss together. अब पिछले उसमें तो दो कॉइन, तीन कॉइन उछाली थी, अब अब टू कॉइन्स उछाली। अब बताइए दो कॉइन्स में क्या नंबर होते हैं? हेड और टेल। और कितनी बार उछाला? दो बार। तो कितने इवेंट्स बनेंगे टोटल? टोटल फोर इवेंट्स आपके बनेंगे। बताइए ये बात समझ में आई कि नहीं आई? तो तीन, अगर तीन बार उछालते तो एट इवेंट्स बनते, दो बार उछाला तो चार इवेंट बनेंगे। अब चार इवेंट में क्या हो सकता है? पहले में हेड आए, क्या पता दूसरे में टेल आ जाए। ऐसा भी हो सकता था कि पहले में टेल आ जाए, दूसरे में हेड आ जाए। ऐसा भी हो सकता था कि टेल आए ना, और ऐसा भी हो सकता था कि हेड ना आए। देखो चार इवेंट बन गए, कोई छूट नहीं सकता इस फॉर्मूले से। चलिए अब फर्स्ट पार्ट की बात करते हैं। क्वेश्चन में पूछ रहा है प्रोबेबिलिटी ब्रैकेट में exactly one head. Exactly one ही होना चाहिए। जब उसने एग्जैक्टली शब्द यूज कर दिया तो इसका मतलब वन हेड ही होना चाहिए। तो वन हेड तो केवल दो में है, तो आपका आंसर हो गया टू अपॉन फोर। तो कट के क्या आंसर आ गया? वन अपॉन टू। तो दो ऐसे कौन कौन से हुए? एक तो एच टी हुआ और दूसरा कौन सा हुआ? टी एच हुआ। ठीक है, लिख दिया मैंने जिससे आपको दिक्कत ना हो। चलिए सेकंड पार्ट की प्रोबेबिलिटी निकालते हैं। क्वेश्चन में कहा at most one head, probability bracket में एट मोस्ट वन हेड। अब बताइए ज्यादा से ज्यादा एक ही हेड होना चाहिए। क्या इसने कोई कम बताया कि कम से कम कितने होने चाहिए? कुछ नहीं बताया, तो इसका मतलब कम से कम तो जीरो भी हो सकते हैं। ठीक है, तो कौन कौन से ब्रैकेट लिखूंगा मैं सामने लिख देता हूं। बताइए ज्यादा से ज्यादा एक हेड होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा एक हेड। तो एच टी में एक हेड है, टी एच में एक हेड है, एच एच में तो दो हेड हो गए, और ज़्यादा से ज़्यादा एक ही हेड होना चाहिए, लेकिन कम से कम तो एक भी हो सकता है और जीरो भी हो सकते हैं, इसलिए टी टी को भी लेंगे क्योंकि इसमें हेड आपको नजर नहीं आ रहे, लेकिन हैं कितने हैं? जीरो हैं, तो इसलिए आपका आंसर क्या हो गया? Three upon four.
ठीक है, ज़ीरो हेड है इसके अंदर, तो कम से कम की कोई लिमिट नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा एक जरूर होना चाहिए, लेकिन कम से कम, कम से कम ज़ीरो भी हो सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं, एटलीस्ट वन हेड। लो भाई, प्रोबेबिलिटी ब्रैकेट में एटलीस्ट वन हेड, कम से कम क्या होना चाहिए, एक हेड होना चाहिए, कम से कम एक हेड। अब कम से कम एक, ज़्यादा की कोई लिमिट नहीं है, कम से कम एक जरूर होना चाहिए, तो कम से कम एक, ज़्यादा की कोई लिमिट नहीं, तो एच टी कम से कम एक है, टी एच कम से कम एक है। अब जरा एच एच को देखो, कम से कम एक है, ज़्यादा चाहे दो हो चाहे सौ हो, लेकिन टी टी में तो एक भी नहीं है, लेकिन कम से कम एक जरूर होना चाहिए था। तो आपका इस क्वेश्चन का आंसर भी क्या हो गया, थ्री अपॉन फोर। ठीक है, तो ये आपके इस तीनों क्वेश्चन पार्ट्स के आंसर हो गए। चलिए आज की शीट का बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं, जो आपकी ऑप्शनल एक्सरसाइज के फर्स्ट क्वेश्चन की तरह है। पढ़िए क्या लिखा है, office in Delhi are open for five days, Monday to Friday. अब मंडे से फ्राइडे तक ओपन होता है ऑफिस, हम्म, तो कितने, कितने दिन हो गए, पाँच। तो मंडे टू फ्राइडे, चलिए कितने डेज, मंडे टू फ्राइडे हो गए फाइव डेज। चलिए आगे क्या लिखा है, two employees remains absent for one day in the same week, one find the probability that. अब आपको बताना है कि देखिए फाइव, अब पाँच क्वेश्चन के अंदर लिखा हुआ है और दो लोग एब्सेंट हो रहे हैं, तो पावर कितने में चली जाएगी, टू में। भाई जैसे डाइस को आपने तीन बार उछाला तो पावर थ्री, अब ऐसे ही पाँच दिनों में दो लोग एब्सेंट हुए पावर टू, तो कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो चलिए उन दोनों एम्प्लॉयज़ के इसने कोई नाम तो दिए नहीं, भाई दो एम्प्लॉयज़ के कोई नाम हो तो फिर क्या करेंगे, अगर दो एम्प्लॉयज़ के नाम नहीं दिए तो फिर हम अपनी तरफ से कुछ मान लेते हैं और पहले इसकी एक टेबल बनाते हैं। ये देखिए, ये देखिए एब्सेंट हुए, ये पहले इनकी टेबल बनाते हैं, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. चलिए फिर से इधर भी टेबल बनाते हैं, इधर भी लिखते हैं Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. चलो भाई शुरू करते हैं लिखना। मान लिया पहला मंडे को एब्सेंट हुआ तो दूसरा ट्यूसडे को भी एब्सेंट हो सकता था, दूसरा भी मंडे को भी एब्सेंट हो सकता था। मान लिया पहला तो मंडे को एब्सेंट हुआ, दूसरा क्या पता ट्यूसडे को एब्सेंट हो जाए। ऐसे ही पहले मान लिया मंडे को एब्सेंट हो, दूसरा वेडनेसडे को हो जाए, मंडे थर्सडे को हो जाए, मंडे दूसरा फ्राइडे को भी हो सकता था।
ठीक है, अब देखिए क्या बनेगा। सपोज कीजिए पहला व्यक्ति एम्प्लॉय ट्यूसडे को नहीं आया, तो ऐसा हो सकता था कि दूसरे वाला मंडे को ना आए, ऐसा भी हो सकता था कि दोनों ट्यूसडे में ना आए, ऐसा हो सकता था कि एक दिन ट्यूसडे में ना आए, दूसरे दिन वेडनेसडे में ना आए, दूसरे वाला वेडनेसडे में ना आए, ट्यूसडे थर्सडे ट्यूसडे फ्राइडे। चलो भाई आगे, अब क्या लिखें, Wednesday Monday, Wednesday Tuesday, Wednesday Wednesday, Wednesday Thursday, Wednesday Friday. Next चलते हैं, नेक्स्ट में क्या लिखेंगे, Thursday Monday, Thursday Tuesday, Thursday Wednesday, Thursday Thursday और थर्सडे फ्राइडे। चलिए अगला, पहला मान लिया फ्राइडे को नहीं आया, दूसरा मंडे को नहीं आया, फ्राइडे ट्यूसडे भी हो सकता था, फ्राइडे वेडनेसडे भी हो सकता था, फ्राइडे थर्सडे भी हो सकता था और फ्राइडे फ्राइडे भी हो सकता था। तो देख लीजिए one two three four five, one two three four five, twenty five events बन सकते हैं आपके पास। ठीक है, चलिए क्वेश्चन के अंदर वो कह रहा है कि फ़र्स्ट पार्ट में देखिए वो क्वेश्चन में आपसे क्या पूछ रहा है, द प्रोबेबिलिटी दोनों के दोनों same day, same day absent हो। चलो भाई सेम डे देख लो कौन कौन से हैं, सेम डे मैं लिख देता हूँ उसके नीचे कौन कौन से हैं। एक तो दोनों मंडे को एब्सेंट हो, दूसरा दोनों बताओ कब एब्सेंट हो, दोनों ट्यूसडे को भी एब्सेंट हो सकते हैं, दोनों वेडनेसडे को भी एब्सेंट हो सकते हैं। देखो ये रहा डब्ल्यू डब्ल्यू सेम डे, और थर्सडे को भी दोनों के दोनों सेम डे एब्सेंट हो सकते हैं, और दोनों के दोनों फ्राइडे को भी एब्सेंट हो सकते हैं। तो बताइए दोनों के सेम डे एब्सेंट होने की संख्या है पाँच और टोटल इवेंट्स हैं ट्वेंटी फाइव। बताइए आपका क्या आंसर आ गया, वन अपॉन फाइव। ठीक है, चलिए सेकंड पार्ट में देखते हैं किसकी प्रोबेबिलिटी पूछा उसने, कॉन्सिक्यूटिव डे। आइए कॉन्सिक्यूटिव डे निकालते हैं। अब कॉन्सिक्यूटिव डे निकालने की प्रोबेबिलिटी देखिए नीचे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, आइए निशान लगा लें ब्लू कलर से, येलो कलर से निशान लगाते हैं। देखिए कॉन्सिक्यूटिव का मतलब होता है कि अगर पहले दिन मंडे को नहीं आया तो अगला ट्यूसडे होना चाहिए, यानी कि दो लगातार दिन होने चाहिए। ऐसा भी हो सकता है कि जैसे मंडे ट्यूसडे है ना, तो ट्यूसडे मंडे भी कॉन्सिक्यूटिव है, पिछला दिन भी कॉन्सिक्यूटिव होता है। अब बताइए मंडे मंडे ना, मंडे ट्यूसडे बिल्कुल लेंगे, मंडे वेडनेसडे नहीं है, मंडे थर्सडे नहीं है, मंडे फ्राइडे नहीं है। चलिए ट्यूसडे मंडे बिल्कुल लेंगे, वेरी गुड, बिल्कुल लेंगे। ट्यूसडे वेडनेसडे भी कॉन्सिक्यूटिव है और ट्यूसडे के बाद थर्सडे नहीं आता, ट्यूसडे के बाद फ्राइडे नहीं आता। वेडनेसडे मंडे नहीं होगा, वेडनेसडे ट्यूसडे बिल्कुल होगा, लेंगे इसको भी। और वेडनेसडे थर्सडे भी होगा क्योंकि ट्यूसडे वेडनेसडे से पहले आता है, थर्सडे बाद में आता है, ये भी नहीं होगा। थर्सडे मंडे नहीं होगा, थर्सडे ट्यूसडे नहीं होगा, थर्सडे वेडनेसडे बिल्कुल होगा और थर्सडे फ्राइडे भी होगा, ठीक है। फ्राइडे मंडे नहीं होगा, फ्राइडे ट्यूसडे नहीं होगा और ये लिखा हुआ है फ्राइडे वेडनेसडे नहीं होगा, फ्राइडे थर्सडे बिल्कुल होगा। ये देखिए, चलिए काउंट करते हैं, one two three four five six seven eight. तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो गया एट अपॉन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। जिन पे मैंने येलो कलर से सर्किल किया हुआ है ये सभी कॉन्सिक्यूटिव डेज हैं। पिछला भी हो सकता है कॉन्सिक्यूटिव, अगले को भी कॉन्सिक्यूटिव बोलते हैं। चलिए थर्ड पार्ट की बात करते हैं। थर्ड पार्ट में उसने क्या पूछा, प्रोबेबिलिटी कौन से डे की पूछी, उसने पूछा probability of the different day. देखिए सबसे नीचे आपकी शीट में लिखा हुआ है। अब जरा सोचकर देखिए, इन पूरे 25 दिनों में अगर 5 दिन सेम डे हैं तो 20 दिन क्या हुए, डिफरेंट डे हुए। तो आपका आंसर हो गया 20 अपॉन ट्वेंटी फाइव। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे 5 से काट दीजिए, 5 4 जा 5 5 जा, तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर आ गया फोर अपॉन फाइव। ठीक है, आज के हमने सभी सिक्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको करा दिए जो आपका दिमाग खोलने वाले क्वेश्चंस हैं। अगर आप इनको अच्छे से कॉपी पे भी कंप्लीट कर ली, आप लोगों ने कर लिया होगा, तो बस इससे अच्छा सोने पे सुहागे वाली कोई बात नहीं हो सकती। जैसे जैसे आप एक्स्ट्रा क्वेश्चंस को स्टडी करते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, चैप्टर वाइज एक्स्ट्रा क्वेश्चंस मजबूत करते रहेंगे, आपका और चारों तरफ से जो सराउंडिंग है वो आपको सेफ जोन में ले जाएगा। तो जो बच्चे सेफ जोन में जाना चाहते हैं वो इन सभी डेली तीन बजे की क्लास के एक्स्ट्रा क्वेश्चंस को अपनी कॉपी पे जरूर करें। चलिए, thank you very much, God bless you, Radhe Radhe.